हेलो दोस्तों, welcome back to smp. पूरे वर्ल्ड में ग्लोबली अगर आप देखोगे मार्केट में बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव सेंटीमेंट छाए हुए हैं कि कब हमें रसिया और यूक्रेन के बीच अगर कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिल जाएगा तो फिर मार्केट जो है बहुत ही शार्पली नीचे आ जाएगा। तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम में अभी पूरा ग्लोबली मार्केट देखने को मिल रहा है। और मंडे के दिन हमारा मार्केट जब ओपन होगा तो किस तरीके से हमें कंडीशन देखने को मिलेगी, ये हम चलिए डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा कि जो टेंशन हैं वो अभी बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। रसिया ने जो मिसाइल्स हैं ये भी टेस्ट कर चुके हैं ये लोग, तो किस तरीके से ये हमें देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे आप देखोगे, Putin launches nuclear drills as US says Russia poised to invade Ukraine. तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे दावा किया जा रहा है कि यूक्रेन को रसिया जो है इन्वेड कर सकता है कभी भी, क्योंकि ये जो मिसाइल टेस्टिंग है ये भी हो चुकी है। तो जो आप देखोगे कंटिन्यूअसली टेंशन्स बढ़ती जा रही है, ग्लोबल मार्केट पे बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव सेंटीमेंट देखने को मिल रहे हैं। मार्केट ओपन होगा तो उस टाइम पे आपको जो पॉइंट देखने चाहिए वो ये कि अगर मार्केट में ज़्यादा नेगेटिव सेंटीमेंट बनेंगे तो जो इन्वेस्टर हैं बॉन्ड की तरफ बढ़ेंगे, यानी कि स्टॉक से रुपया निकालेंगे, कंपनी से रुपया निकालेंगे और एक सेफ तरीके से उसे यूज करेंगे और वो करेंगे बॉन्ड में। बॉन्ड में ये रुपया लगाएंगे तो इसमें आप बहुत ही ज़्यादा बिकवाली देख सकते हो मार्केट में। अगर थोड़ा सा भी नेगेटिव सेंटीमेंट होता है तो मार्केट में बिकवाली देखने को मिल सकती है। तो ये ज़रूर आपको ध्यान रखना चाहिए कि अगर ज़्यादा बिकवाली देखने को मिलेगी तो फिर मार्केट जो है बहुत ही ज़्यादा नीचे गिर जाएगा। अगला पॉइंट जो आपको याद रखना है, ग्रेन्स एंड वीट। देखिए, जब भी वॉर छिड़ती है तो हमेशा आपने देखा होगा, हिस्ट्री में भी ये देखा होगा कि जब भी वॉर छिड़ती है तो दो चीज़ों की बहुत ही ज़्यादा कमी आती है। एक तो आती है खाने पीने की और दूसरी आती है मेटल्स की। तो ये ज़रूर आपको याद रखना है कि ग्रेन्स की बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि ब्लैक सी जो रीजन है यहाँ से अगर जो एक्सपोर्ट है वो बंद हो जाएगा, अगर इंटरप्ट हो जाएगा यहाँ पे दोनों कंट्रीज़ का, तो मेजर इंपैक्ट पड़ने वाला है प्राइजेस पर, जो कि आपको ग्रेन्स ऑफ वीट में देखने को मिलेगा। फ्यूल फूड इन्फ्लेशन भी आपको देखने को मिल सकता है। बहुत ही बड़ा मेजर कंसर्न होगा ये, क्योंकि फोर मेजर एक्सपोर्टर जो हैं ये हैं Ukraine, Russia, Kazakhstan and Romania, जो कि आप देखोगे ग्रेन्स की जो शेप है इन पोर्ट से ब्लैक सी के थ्रू पहुंचाई जाती हैं। अगला पॉइंट जो आपको याद रखना है ये है नेचुरल गैस एंड ऑयल। अब नेचुरल गैस और ऑयल में भी आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है अगर ये कन्फ्लिक्ट बढ़ता है, अगर टेंशन जो है बढ़ती हैं, क्योंकि यूरोप रिलाई करता है रसिया पे ऑलमोस्ट 35% ऑफ नेचुरल गैस, इतना ज़्यादा यहाँ पे रिलाई करता है। लेकिन रसिया और यूक्रेन की अगर टेंशन बढ़ती है तो रसिया बिजी हो जाएगा, तो फिर इसमें आपको बहुत ही प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। नेचुरल गैस में आपको थोड़े से प्राइजेस में प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, प्राइजेस हाइक हो जाएंगे। तो ये भी चीज़ आपको जरूर ध्यान रखनी है कि नेचुरल गैसेस में भी प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगी। अगला पॉइंट है कंपनी एक्सपोजर। जो वेस्टर्न फर्म है ये बहुत ही ज़्यादा कंसेक्वेंस फील करेंगे जब रसिया इन्वेजन करता है यूक्रेन को। और जो एनर्जी फर्म्स हैं, एनर्जी फर्म्स किससे चलते हैं, सीएनजी से, एलपीजी से, तो इनमें भी आपको बहुत ही ज़्यादा और जो आप रेवेन्यू देखोगे इनमें बहुत ही ज़्यादा ड्रॉप देखने को मिलेगा और प्राइजेस में हाइक देखने को मिलेगा। ऑयल प्राइस जो है ये भी जंप करेंगी।
तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम अभी चल रही है मार्केट में। अगर आप देखोगे करेंटली रसिया यूक्रेन की टेंशन बढ़ती ही जा रही हैं और अगर इसी तरीके से हमें चीज़ें देखने को मिली तो ये बिल्कुल जायज़ सी बात है कि मंडे के दिन आपको मार्केट जो है गिरता हुआ नज़र आएगा। अगर कल के दिन बहुत ही बड़ी न्यूज़ कोई सामने आ जाती है कि रसिया जो है अब प्लान कर रहा है इन्वेड करने के लिए, तो फिर बहुत ही मार्केट में गिरावट आपको देखने को मिल जाएगी, एक शार्प गिरावट आपको देखने को मिलेगी। ये नहीं होगा कि स्टेप बाई स्टेप चलेगी, हो सकता है गैप डाउन खुल जाए, गैप अप, गैप अप तो बिल्कुल चांसेस ही नहीं है वैसे तो, लेकिन गैप डाउन के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, गैप अप के चांसेस कम ही होते हैं ज़्यादातर आप देखोगे, क्योंकि ऐसी कोई न्यूज़ आती नहीं है कि गैप अप खुल जाए। लेकिन बहुत ही बड़ी टेंशन ये चल रही है रसिया यूक्रेन की। और मान लीजिए हमें नहीं पता डिसीजन क्या होता है वहाँ के प्राइम मिनिस्टर का, हमें नहीं पता क्या वो सोचते हैं। अगर यहाँ पे डिसीजन हो जाता है, अगर ये इन्वेट करते हैं कल के दिन यूक्रेन को, तो फिर मंडे के दिन आपको मार्केट जो है एक डायरेक्ट लाइन में नीचे जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो ये ज़रूर आपको देखिए अभी दो तीन दिन तक आपको तो न्यूज़ से बहुत ही ज़्यादा रिलेट करना है, न्यूज़ को लगातार आप देखते रहिए कब क्या डिसीजन आने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है न्यूज़ नहीं देखते। और ऐसा नहीं है हड़बड़ी में आप अपने सारे स्टेक बेच दो, मैं ये नहीं कहता कि सारे बेच दो, लेकिन आपको कहीं ना कहीं पॉजिटिव फील रहना पड़ेगा। आप अगर जो सी एस आई पी कर रहे हो, ये नहीं है कि एस आई पी भी रोक दो, म्यूचुअल फंड की एस आई पी भी आप कंटिन्यू रख सकते हो, लेकिन आपको अभी करेंटली बाइंग नहीं करनी है। अगर कोई स्टॉक में अगर आप बाइंग करने जा रहे हो कि कोई कंपनी में स्टेक लेने जा रहे हो, तो ऐसा नहीं करना है, अभी प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो अभी थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और न्यूज़ को आप देखते रहिए कंटिन्यूअसली कि किस तरीके से मार्केट हमें देखने को मिल सकती है। कहीं ये यूक्रेन की टेंशन ज़्यादा बढ़ तो नहीं जाती है, रसिया यूक्रेन के बीच बॉल तो नहीं चढ़ जाती है। सो ये चीज़ें आपको ज़रूर अपडेट रखनी है और जो भी अपडेट आएगा वो तो मैं आपको बता ही दूंगा। तो that's all in this video दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।